कांग्रेस के नेता नाना पटोले को निर्विरोध Maharashtra विधानसभा का अध्यक्ष चुन लिया गया है। स्पीकर चुने जाने के बाद सीएम UddhavThackeray, पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस ने उन्हें बधाई दी और उन्हें स्पीकर की कुर्सी तक लेकर गए। महाविकास अघाड़ी गठबंधन की तरफ से नाना पटोले का नाम दिया गया था। वहीं बीजेपी की तरफ से किशन कथोरे का नाम आगे आया था, लेकिन ऐन वक्त पर बीजेपी ने नामांकन वापस ले लिया। इस तरह सर्वसम्मति से विधानसभा स्पीकर चुन लिए गए हैं नाना पटोले। वहीं विधानसभा स्पीकर चुने जाने पर सीएम UddhavThackeray ने शुभकामनाएं दी और कहा कि Maharashtra का एक बेटा अध्यक्ष चुना गया। स्पीकर नाना पटोले समाज के हर वर्ग को न्याय देंगे। तो आज स्पीकर को लेकर चुनाव होना था और जैसा कि पहले बीजेपी की तरफ से किशन कथोरे का नाम सामने आया था और महाविकास अघाड़ी की तरफ से नाना पटोले का, तो ऐसे में जब ऐन वक्त पर बीजेपी ने अपना नामांकन वापस ले लिया तो यहां पर नाना पटोले निर्विरोध स्पीकर चुन लिए गए। और इस दौरान तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जब नाम का ऐलान हुआ तो देवेंद्र फडणवीस और UddhavThackeray दोनों ही स्पीकर को कुर्सी तक लेके गए और UddhavThackeray ने उम्मीद जताई है कि जिस तरह से Maharashtra का बेटा, बेटा अध्यक्ष चुन लिया गया है और अब वो हर वर्ग को ध्यान में रखकर एक सही दिशा को आगे बढ़ाएंगे।